Breaking news, historical decision by ICAI, finally official notification को रिलीज कर दिया गया है। सीए Exams September 24, November 24 और जनवरी 25। इस बात पे वीडियो को लाइक कर दीजिए। एक बार फिर से बोल रहे हैं, सीए का एग्जाम कंफर्म हो चुका है, September 24 में हो रहा है, November 24 में हो रहा है और जनवरी 25 में हो रहा है। डिटेल में जानेंगे इस वीडियो में। शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, वीडियो को कहीं पे स्किप नहीं करना है। और हाँ, कोई भी एडिशनल डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ डालिए या मुझसे बातें करना हो तो मुझे मैसेज कर सकते हो इंस्टाग्राम। जो लोग भी इस चैनल को फॉलो करते हैं, मैंने ऑलरेडी बता रखा था कि अप्रैल के लास्ट वीक में ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। बच्चों ऐसा ही हुआ, फाइनली ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया। अब कंफर्म हो चुका है कि September 24 में एग्जाम हो रहा है, November 24 में एग्जाम हो रहा है और जनवरी 25 में एग्जाम हो रहा है। यानी कि बच्चों आज है डेट कितना, 24 अप्रैल 2024। आज ही के दिन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है। डिटेल में जानते हैं। अब आपके मन में डाउट आ सकता है, मई जून 24 के बाद कब एग्जाम हो रहा है, तो September 24 में, इसके बाद November 24 में, इसके बाद जनवरी 25 में। जैसे कि आप लोगों को पता है, Chartered Studies हमेशा कहते आ रहा है, प्लीज ट्रस्ट करो Chartered Studies पे। और ये भी अपडेट सबसे पहले Chartered Studies प्रोवाइड कर रहा है। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दें, CA foundation and CA intermediate का एग्जाम साल में 3 बार होगा और सीए फाइनल का एग्जाम साल में 2 बार होगा। इंटरमीडिएट एंड फाउंडेशन का एग्जाम जनवरी, मई, जून, September और फाइनल का एग्जाम मई और November के मंथ में होगा। यानी कि बच्चों अब जो मई जून के बाद कब एग्जाम हो रहा है, September 24 में, वहां पे होगा इंटरमीडिएट एंड फाउंडेशन का। November में, November 24 में सिर्फ और सिर्फ फाइनल का एग्जाम होगा। फिर आगे चल करके जनवरी 25 में इंटरमीडिएट एंड फाउंडेशन का एग्जाम होगा। साल में 2 ही बार सीए फाइनल का एग्जाम होगा, जो कि मई और November में। तो इस बार November 24 में सिर्फ और सिर्फ फाइनल का एग्जाम होगा, September 24 में इंटरमीडिएट एंड फाउंडेशन का एग्जाम होगा, उसके बाद इंटरमीडिएट एंड फाउंडेशन का एग्जाम जनवरी 25 में होगा। आप डिटेल में जानते हैं, CA foundation course study period 4 month, intermediate study period को घटाया नहीं गया है। मुझे ऐसा लगता था घटा दिया जाएगा, लेकिन 8 मंथ ही स्टडी पीरियड को रहने दिया गया है। यानी कि बच्चों ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा, अगर आपको सीए फाउंडेशन का एग्जाम September 24 में देना हो तो रिपीटर तो आराम से एग्जाम फॉर्म फिल करके दे सकते हैं, लेकिन अगर फर्स्ट टाइम फ्रेशर वाले बच्चे कब तक रजिस्ट्रेशन करेंगे तो वो September 24 के एग्जाम में अपीयर कर सकते हो। तो ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा, लास्ट डेट है September 24 में रजिस्ट्रेशन करने का, 1 मई 2024, 1 मई 2024 तक अभी भी डेट बचा हुआ है बच्चों, रजिस्ट्रेशन कर लोगे September 24 के एग्जाम में अपीयर कर सकते हो। वीडियो को शेयर करते रहो। और हाँ, इंटरमीडिएट वाले यहाँ पे डाउट आना स्टार्ट हो सकता है, September 24 में कब तक रजिस्ट्रेशन करोगे तो एग्जाम में अपीयर कर सकते, चाहे डायरेक्ट एंट्री चाहे फाउंडेशन रूट पास करके।
September 24 में देना चाहते हो, अगर आपका रजिस्ट्रेशन 1 जनवरी 2024 तक कर लिए होंगे, आप September 24 के एग्जाम में अपीयर कर सकते हैं। 1 जनवरी 2024 के बाद रजिस्ट्रेशन किए हो, देन आपका अटेम्प्ट जनवरी 25 चला जाएगा। अब जो फाउंडेशन दिसंबर 23 में एग्जाम दिए थे वो लोग तो रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे 1 जनवरी 2024 तक, उन लोग तो बाद में किए होंगे, तो उनका अटेम्प्ट हो जाएगा जनवरी 25। ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। जनवरी 25 में रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट क्या है, चाहे फाउंडेशन रूट से या डायरेक्ट एंट्री रूट से, 1 मई 2024। 1 मई 2024 अभी भी बच्चों समय है, 1 मई 2024 आखिरी डेट है जनवरी 25 के लिए। सिंपल लैंग्वेज में समझ लेते हैं, चाहे आपको September 24 फाउंडेशन का एग्जाम देना, अभी भी डेट बचा हुआ 1 मई 2024, जनवरी 25 सीए इंटरमीडिएट का एग्जाम देना डायरेक्ट एंट्री से या फाउंडेशन रूट से, अभी भी डेट बचा हुआ 1 मई 2024 आखिरी डेट है। फाइनली बच्चों ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया, historical Decision आउट हो चुका है। फाइनली बच्चों आप समझो इस बात को कि September 24 में आपका एग्जाम हो रहा है फाउंडेशन इंटरमीडिएट का, और उसके बाद जनवरी 25 में हो रहा है सीए फाइनल का एग्जाम, साल में दो बार होगा, मई और November में होगा। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया, नहीं है तो कमेंट।